करेंट देखने हैं 27th edition of united nation climate change conference कोप 27 यह भी होना है conference of parties इससे पिछला conference of parties काम हुआ था ग्लासको ग्लासको तो अभी 2022 टेक प्लेस इन शर्म-अल-शेक सिटी तो शर्म-अल-शेक सिटी कौन सी कंट्री में है जहां पर कोप 27 हो रहा है इजिप्ट नाइजर चार्ट नाइजिरिया यह इजिप्ट में है 27th UNFCC कोप 27 यह इजिप्ट में होगा शर्म-अल-शेक कोप 27 और इस दिन ही होना था पिछले साथ आठ से 20 नॉम्बर 2021 कोविड की वेज़ों से नहीं हुआ है इसलिए अभी साथ से अठा नॉम्बर 2022 में यूनियन हों मिनिस्टर लॉंच्ट गसियारी कल्याण योजना तो गसियारी के कल्याण की योज़ुगास कठा करते हैं इनके कल्याण की योजना कहां देहरादू इस स्कीमें जो विमेन हैं हिली एरियाज में ग्रास के लिए जाती है उनको ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा जो एनिमल फीड है जो पैक्ट स्लिज है यह इनको दिया जाएगा बेनिफिशियरी को आई तो यह मुख्यामरी गसियारी कल्याण योजना के इंडर ब कि कम हो रहा है एनिमल को रखना उसको उनको थोड़ा हेल्प करने के लिए सपोर्ट करने के लिए ताकि आनिमल रह पाए ना प्रोड़क्शन बढ़े कि विच और फॉलिंग ऑर्गनाइजेशन है रिसेंटली डेवलब्ड विसल ब्लॉवर पॉर्टल किसने बनाया है इना विसल लोर क्या होता है विसल सीटी मारना ताकि लोगों लोग अवेर हो जाए अरह बरे के जिसकुछ गलत हो रहा है अगर कहीं पर उस चीज के लिए आक्शन मलब उसके बारे में लोगों को बताना जैसे एडवर्ड स्नोडन ने उसने विसल ब्लॉइंग का काम किया था उ लोगों के बारे में इंफर्मेशन लोगों को दी जा रही है तो वैसी विसल लोर कोटल बना दिया गया है तो इंडियन रिदेवल एंडर्जी डिवलफ्पेंट इजनसी विसल लोर कोटल बनाया है इसमें क्या है करप्शन के लिए यहां पर इस पोटल में आप जा सकते और कोई कर रहा है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे सकते हैं कोई भी फ्रॉड करॉप्शन या एब्यूज ऑफ पावर हो रहा है तो इंडियन रिनेबल एनर्जी डिवलेप्मेंट इंजनसी यह मि के अंडर आता है करप्शन हमारा टॉपिक में यूज कर सकते हैं जहां पर उस ऑर्गनेशिशन के लोग विसल ब्लो कर सकते हैं और उनकी जो इंफॉर्मेशन है उसको गुप तरका जा है कि कुछ भी गलत कर रहे तो यहां लॉंच किया जा सकता है बताया सकता है फिर लोव कि एक बोक्सेंग करते हैं तो लोविना बो ओर है बोक्सिंग कर देर तो ऑप बन्रॉंपिक्स में ये और ब्रॉंपिक्स में मिला चेंपिनशिबह ए बेन लॉट नहीं चैपिशिप विए इसलिए इपॉर्टन ध्यानचन खेल रखन लागाए फ्लेश ब्लेंग प्लेश क स्टेट निरेटिंट सेट मिंगे सबसे ऊपर गुजराथ अबसके अंदर गुजरात करल रहा है इसमें लॉजिस्टिक इस लॉजिस्टिक इस अक्रॉस डिफरेंट स्टेट्स रिपोर्ट कम कॉमर्स इंडस्ट्री मिनिस्टर प्यूश गोज़जी ने लॉंच करी थी यूपी है चे पॉजिशन जब किया है गुजरात इसमें फर्स्ट है 21 स्टेट्स के अंदर इनके जगह पहुंचाना है त्रांस्पोर्टेशन होगा उसको इस कैसी उस चीज़ को चाहिए नेक्स्ट वट इस दी थीम ऑफ आर्बियाइज हार्बिंजर 2021 इनोवेशन फॉर ट्रांस्फोर्मेशन आर्बिया हार्बिंजर नहीं ने क्या किया है यह एक ग्लोबल हैके थान और हैं के रिखेर स्मार्टेश facto घमनें थार्इब हैक व्रटिकने की फोर्टल इसतने नाथा मवेशन अफैरको शोंख एक पी, स्मार्ट अज़ों करिया, स्मार्ट धिजित्न पहेर ग्रींदून इवर्टेकि भंद इच्ब्डि clayoda 2 कर स्मार्ट्धिट després पोत्यर्मेशन और और अधिटर दिवस यह मनाएगा वोता है यह सोला नॉबर से स्टार्ट किया है अभी पहली बार दोना है और इसको पार्टिव में करेंगे ऑडिटिंग बहुत ज़रूर है और इंडिया और इंद्ध महालेखा परिक्ष़ ऑडिट करता है क्या बहुत इंपॉर्टेंट आपसे विच्व फॉलिविएज इन तेलंगाना थे लेक्टेड एज वन फॉरिजम विलेज वार उनाइट नेशन वर्ड टॉरिजम और इस विलेज़ तो इन्हों ने कौन सा विलेज तेलंगाना का है तूरिजम विलेज की तरह दिया नागरू वदापल्य केशभपूर पोचंपल साधी के प्रकार है यहां पर पोचंपली विदेरेज यादादरी भुवनागरी डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना है तो हैंड वो होता है और बहुत फेमस है पूरे वर्ड में बहुत महेंगी होती है पोचंपली साधी तो बेस्ट टुरिजम विलेज नाइटे निशन इंद्रा गांधी पीस प्राइज फोर डिसार्ममेंट डेवलप्मेंट फॉर 2021 यह किसे मिला अक्षय आर्जू एच्वल प्रथम प्रथम और्गनाइजेशन है असर रिपोर्ट निगालते हैं तो प्रथम है इनको मिला सिविल सुसाइटी और्गनाइजेशन है पीस और ड इंद्रागाथी इस प्रेश आर्मी चीफ अब्सर्व्ट मिलिटरी एक्सराइज दक्षिन शक्ती इच और दक्षिन शक्ती को घर्ट कराया था आर्मी और एर फोर्स दोनों ने पार्टिसिपेट किया था जैसल मेरे हमारे ती-सेवेंटी टैंक्स और इसके अलावा जो विजयंता टैंक और आर्मी के और इंडियन एर फोर्स के द्रूब हेलिकॉप्टर रुद्रा हेलिकॉप्टर और जैग्वर फाइटर एर क्राफ्ट इन्होंने पार्टिस्पेट किया था ड्रेल किस चीज़ के लिए की जा रही है और जो मुना आर्म अचीव्मेंट ऑफ बियारो फॉर कंस्ट्रक्टिंग वर्ड हाइस्ट पॉर्ट रेवल रोड इन विच और फॉलिंग पास में हाइस्ट रोड बना है उमिंगलाबास यह उमिंगलाबास हमारा यहां पर हाइस्ट रोड वर्ल इसके लिए गिनेश्ट इसको अवार्ड वि फीट वर्ल्ड हाइस्ट मोर्ट रेवल रोड विंगलाबास में वियारो में पनाया है वट इस दे रैंक ऑफ इंडिया इन ग्लोबल क्लाइमेंट चेंज पर्फॉर्मेंस इंडेक्स अभी आया है इंडिया क्या रैंक है तैंट एट्ट फिटीन टैंट रैंक है हमारा क्लाइमट चेंज पर्फॉर्मेंस इंडेक्स में हम भी अच्छे रैंक में इंडिया अच्छा गाम कर रहा है क्लाइमट चेंज को टैकल करने को वीरगाथा प्रोजेक्ट फॉर्चें इंडेक्स इससे प्रोजेक्ट चला रहा है एकईस अक्तूबर से 20 नूमबर चला था प्रोजेक्ट में क्या कर रहे हैं जितने भी स्कूल है तेट या यूनियन टेरिटरी जो भी हमारे वीर है ना उनकी गाता है जिसे न अनर जो अक्ट्स करिए ब्रेवरी की सैक्रीफाइस की जो आप्र ऑफिसर है उनों उनके लिए जिनको गैलंटरी ओवाड़्स मिले वे हैं तो न गैलंटरी ओवाड इनके आट्स की तो इसके लिए मिनिस्ट्री और डिफेंस है स्कूल को मोटिवेट किया जाए कि प्रोजेक्ट और एक्टिविटी करवाई जाए जो गैलेंटरी वार्ड विनर्स है उनके लोग उसको याद रख सकें उनको उनके बारे में इन्फार्मिश रिसेंट्ली वीच यह हर साल मतलब ना सेम नाम से ही होते है जैसे जिपने वारी यह एक्सराइज इस वारियर इजिप्ट के साथ है तो कहां पर हुए यह बेरिगाद एरवेस एजिप्ट में और यह किस चीज़ के लिए ताकि आप उसमें ऑपरेशन अपर्चुनिटी है वे ऑपरेशनल एक् इनिशेटिव को लांच किया है और इसमें हम चाह रहे हैं कि वुमिन एट लीस्ट करें वन लाट पर एक साल में एक लाटों कमा पारें बारा महीं है इंडिया विल रीच इट्स नॉन फॉसिल एनर्जी कपैस्टेटू 500 गीगावाट कौन से साल में दो हजार तीस पंताली पचा के सब्सक्र यह दो हजार तीस तक हम चाह रहे हैं कि हमारा 500 गीगावाट और कहां से नॉन फॉसिल तो यह अनॉस्मेंट होगी है कोप 36 में 500 गीगावाट नॉन फॉसिल सोर्स से 2030 तक हम करना चाह रहे हैं ग्लास्कोप में बोला था पंचामरी तो भी दिया था ने ग्लास्कोप विच अप्ट फॉलिंग प्लाट्फॉम एज पॉइंट प्राग अगरवाल एडिस नू सी टुटर फेस्टूप यूट्यूब जुम्हें टुटर अप तो फॉटाने की बात भी और यह थोड़ा से इनने इलनमस के गेस्ट गेस्ट पोल दिया है तो वह सकता है वहीं है यह बार्बादॉस यह हमारी वर्ल्ड न्यूस्ट रिपब्लिक है चार सो साल ब्रिटिश कॉलनी रही है उसके जिसने मेरे स्लेव सोसाइटी इनको बनाए गया था इंग्लिश कॉलनी 1625 में बनी थी 1966 में इनको इंडिपेंडेंडेंस दे दी गई रिपब्लिक बना है इ को फूल इनको इनको करेबिन ऑलेशन है जो कुईन थे लिजबेट उनको हेड़ाइड फटेट हटा के अपना एक रेपब्लिक अलग से बनाया आए बार बता है कि नहीं प्रेस्टेटिन उन्हें चूस करिए एलेक्टिश नेम साइक्लों नेम ऑफ साइक्लों जवाद है इसका मतल़ जवाद का है इस बड़ा है लेकिन जेनरस है तो साइक्लों जवाद यह जिसके जाते कि बहुदा सेवेर नहीं है जवाद प्रॉपिकल साइक्लों के नाम रखे जाते नाम क्यों रखे जाते हैं इस चीज़ को सिस्टम क्या है अलग-अलग कंट्रीज है सब सब कंट्रीज एक एक नाम देती है फिर वो नाम ने ऐसे लगा दिये जाते हैं ऐसा इसलिए है कि कौन सा साइक्लोन आ रहा है लिस्ट में नाम लगे हुए पिछला नाम हो गया इसका मतलब आ गया अब जिसे एक ट्रॉपिकों साइक्लोन आथा साथ में दूसरा भी आ जा होगा दूसरे भी होगा तीसरे का सी होगा तो अगर व्येंद कर रहे है कि स्टाइक्लोन यहां पर पहुंचा है बादव कि यह ठीज तो इसका मितलब क्या है है अगर इससे पहले इस पहले आ चुका है अभी सी की बात कर रहा쪽에 अट कर रहें बहु क् 앉h ए भी चला आब है य इसी लिए नाम रखने का एक सिस्टम कोई नाम नहीं होता है वेस्टरन डिस्टाव जैसे मारे बारिश सर्दियों में आती रहती है हम कोई नाम थोड़ी रखता है आ गया बस चार-बाइस दिन के लिए आएगा फिर खतर हो जाएगा बारिश करके चला जाएगा और विच्व दॉड़ फॉलिंग एज अनॉंस दे लाँच ऑगा दी यह 75 स्टार रेटिंग प्रटॉबल ऑफ गार्विज फ्री सिटी डूट के दोजार बाइस डिस्ट्री अप्रवाज फॉम अफेर्स फॉर्प अफेर्स फॉर्प अफेर्स था निस्ट्री अप्रप्र तो यहां बेस्टार रेटिंग भी जाएगी गार्विज फीशिटी स्कॉप अच्छ वारत के द्रचल रहा है विच वालिग इंस्टिशन इस लॉट्ट वर्नाकुलर इन्वेशन प्रोग्राम इन इंडिया बनाकुलर इन्वेशन प्रोग्राम निटियायो नैशनल डिवल्लप्प्रंट कांसिल यह सेक्यूरिटी एंड एक्शेंज कोड़ एडिया इन्वेशन प्रोग्राम चला रहे है डिप क्रीटिव एक्स्प्रेशन प्रम लांगविज टू आफ ट्रांजेक्शन इन्वेशन हर लैंगविज में तो यह नीतियायों का है कि नीतियायो प्रोग्राम चला है कि जो अलग अलग लेंगवेज इसमें जो लोग काम करते हैं वो भी इनोवेशन कर पाए इसके लिए हैं तो इसमें जो भी इनोवेटर्स और इन्टर्पनियॉर्स है इनको इनोवेशन एको सिस्टम by schedule languages में दिया जाएगा जो schedule language है उसमें उनको information assist करवाई जा सकती है क्यों कर रहे हैं ताकि जो यह वर्नाकुलर innovation program के हैंडे से aim है अटल innovation mission वो training देंगे वर्नाकुलर task force इन्होंने वर्नाकुलर task force बनाई है जिसमें लोग है इसमें कौन कोन है वर्नाकुलर teachers है जो local language वर्नाकुलर क्या है लोकल भाषा लोकल भाषा में जो teacher बढ़ाएंगे जो subject की expert है टेकनिकल writer है और leadership यह अटल incubation center यह सब मिलाके एक ऐसा ecosystem बनाएंगे कि जो लोग जो लोकल भाषा ही बोलते है वो भी लोग अपने गाव में innovations तो करी रहे है वो एक बड़े लेबल पर भी आपा है तो नीती आयव इसको manage करेगा अटल इनोवेशन mission के एगे वर्नाकुलर इनोवेशन प्रोग्राम innovation in every language defense reserve development establishment यह establish कर रही है advanced biological defense research center यह कहां पर कर रही है ग्वालियर आगरा सूरत यह पोची यह ग्वालियर में बना रहे है तो नई laboratory बना रहे है defense research development establishment ग्वालियर मध्यप्रदेश में तो यह किसलिए advanced biological defense research center यह वाइरसे जहना dangerous और उनके safeguard और equipment को establish करना क्या कह रहे है जिसे अभी बन रहा है advanced biological defense research center यह वाइव सेटी लेवल 4 पे बनेगा बहुत कम country के पास है जिसमें बहुत dangerous viruses को भी हम दील कर सकते है study कर सकते है इसके लिए भी आजर है डियादी difference research development establishment यह मितलब है तो overall second research establishment को रहे है इसके आर एंडी और भी जिसमेंदा the ministry of home affairs has approved setting up of national cyber forensic laboratory as evidence for evidential purposes in which of the following cities तो national cyber forensic laboratory है यह कहां बन लिए कोलकाता इंडौर हैदराबाद सुरद specific के लिए किस चीज़ के लिए cyber forensic के लिए कि जिसे कोई आजकल crime कर रहा है बना online उन लोगों को पखड़ने के लिए उनके data base तक जाने के लिए उसके लिए ताकि evidence create किया जा सके कहां पर है कोलकाता इंडौर हैदराबाद सुरद यह हमारा हैदराबाद में तो ministry ने अप्रूब कर दिया है National Cyber Forensic Laboratory और एविडेशल परबस यहांपर Central Forensic Science Laboratory इससे क्या होगा cyber crime है इसको हम डीट कर पाएं तोगि अभी issue सबसे बड़ा यह आता है cyber crime करने के बार लोग anonymous हो जाते हैं पकड़े ही जाते हैं at least उनकी leads निकाल है which of the following week is being observed for 18 to 14 December 2021 International Literacy Day International Development Week National Energy Conservation Week Prevention of Blindness Week यह हमारा National Energy Conservation Week यहांपर Bureau of Energy Efficiency के अंडर इसको declare किया गया December 14 जो है यह हमारा National Energy Conservation Day है और यह Bureau of Energy Efficiency के अंडर आता है Ministry of Power इसको spearhead करता है objective क्या है National Energy Conservation Day का कि mass drive तरहे Energy Conservation के लिए अभी आजादी का अमरित मोट सब celebrate किया जा रहा है तोस टाइब पे 8 से 14 अना यह celebrate किया गया था आजादी का इसको बनाएगे बागी हमारे लिए December 14 इसको बनाएगे National Energy Conservation के इसको बनाएगे इसमें जो celebration होई थी तीन चीज़े गरी थी तीन मेजर एक्टेशन पेंटिंग कॉंपटिशन स्कूल चिल्डर्न के लिए National Energy Conservation Awards दिए गये थे इंडिस्ट्री और इस्टाबिश्मेंट पो और National Energy Efficiency Innovation वाड यह इन्नोविशन एनर्जी एफिशन टेक्नोलोजी इसको कर रहे थे उसके लिए इसको लॉंच किया गया है कॉंसी स्टेट्स के लिए पंजाब हरयान उत्राखंट लुपी मिल्क प्राइस इंसेंटिव की यह हमारा उत्राखंट में प्रदान बंटरी मुदी has the all-india mayor Conference अुछारे मेर्स कांफरेंस होती कskoo terapad लग्सना वार tied वाराद्सी में all India मेर्स कोंफरेंस मनः गいて ź aç में रिसंटलीब्ड ली तॉ पाल strop от आइस बेर इंस्क्राइब शुर्थ ट्री मुझा इसको उसी North ऑंकि esque को सब्सक्राइब शुंध कर रहे हैं उसी तरी्टभा पूचा इसको अड़्यट करंग हैं इसको अवार्ड किया था कॉंट्राक्ट टाटा पावर सोलर सिस्टम सेट कर रहे हैं लार्जेस्ट ग्रिड कनेक्टिविटी बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम प्रोजेक्ट यह किस स्टेट में 36 का तूरी सा पर्जाब हरे आना आजके बहुत हो रहा है सोलर अनर्जी के उपर तो यह कहां पर है चाटीस कर चाटीस कर सोलर अनर्जी कॉर्परेशन ओंडिया कॉंट्राक्ट टाटा पार सोलर सिस्टम ओइल इंडिया लिंटेड इस सेटिंग अप्लाइट तो मैनिफेक्ट्चर ग्रीन हाइड्रोजन इंडिच आशाम या महराष्ट्रा तो कहां पर ग्रीन हाइड्रोजन बनाई जा रही है असाम अजकिल हाइड्रोजन को अल्टरेटिव फ्यूल की तरह भी देखा जाए असाम रिजिदेंशियल एजुकेशन फॉर स्टुडेंट इन हाइड स्कूल इन टार्गेटिड एडिया श्रेश्ट स्कीम यह लॉंच की गई है कौनसी मिनिस्ट्री के द्वारा श्रेश्ट के माइनॉरिटी अफेर ट्राइबल अफेर एड्यूकेशिए सोशल जिस्टिस स्कीम हमारी यह सोशल जिस्टिस और इंपावर्मेंट के अंडर किये लिए श्रेश्ट इस अगेश्ट कर दो अटी तल्गर्ट